Hello, good morning student, welcome back to e classes. देखिए बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं आपका नाइन लेसन, पाठ का नाम है सुनहरा टापू। तो देखिए बच्चों, पिछले वीडियो में हमने इसके पाठ की रीडिंग कर ली थी और नेक्स्ट पेज बाकी था, तो इसके बारे में हम इसकी रीडिंग करेंगे और फिर ये पाठ क्या है इसके बारे में समझेंगे। तो देखिए बच्चों, कहाँ तक पढ़ लिया था हमने? सैलू टापू पर चली गई, वहाँ उसे उसके पिता बेहोशी की हालत में मिल गए। सैलू ने उनके उनके मुंह पर पानी छिड़का तो वे होश में आ गए। सैलू को देखकर वे बहुत प्रसन्न हुए। पिता ने सोने के कणों वाली मिट्टी कपड़े में बांधी और मित्र मछली की पीठ पर बैठकर दोनों वापस गांव आ गए। सैलू के पिता को देखकर सभी बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने बताया कि तूफान में नाव डूब जाने के बाद समुद्र की लहरों ने उन्हें सुनहरे टापू पर पहुंचा दिया था। टापू पर सोना ही सोना था। सैलू के पिता ने सोना बेचकर बहुत सी नावें बनवा ली और सब मिलकर मछलियां पकड़ने लगे। अब कोई स्वामीनाथन की नाव नहीं ले जाता था। एक दिन स्वामीनाथन ने सोचा कि वह भी सुनहरे टापू पर जाकर सारा सोना ले जाएगा। गांव वालों ने उसे बहुत समझाया पर वह नहीं माना। आखिरकार गांव नाव लेकर वह सुनहरे टापू की ओर चल चला चल पड़ा और वहां से कभी नहीं लौटा। गांव वालों ने सैलू के पिता को ही अपना मुखिया चुन लिया। अब सब मिलजुल कर काम करने लगे, जिससे धीरे धीरे पूरा गांव खुशहाल हो गया। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हम इस पाठ की रीडिंग हो गई। अब इस पाठ के बारे में हम समझेंगे कि पाठ क्यों दिया गया है, इसका उद्देश्य क्या है। तो देखिए बच्चों, पाठ की रीडिंग करने के बाद हमको क्या समझ में आया है कि पाठ का उद्देश्य यह सीख देना है कि लालची व्यक्ति लालची व्यक्ति का प्रकृति साथ नहीं देती। लालची कौन था? स्वामीनाथन। प्रकृति तो सरल, ईमानदार और दूसरे की सहायता करने वालों का ही साथ देती है। तो देखिए बच्चों, क्या है, समुद्र के किनारे एक गांव था। इस पार्ट में क्या है कि समुद्र के किनारे, आपको पिक दिख रही है, बुक में देख रहे हो आप, तो देखिए समुद्र के किनारे एक गांव था। कौन सा? जैसे हमारा गांव का नाम रहता है वैसा कौन से गांव का नाम था? रंगपट्टनम। उस गांव के मुखिया का नाम क्या था? स्वामीनाथन। उसके पास बहुत सी नावें थी। गांव के मछुआरे, जो छोटे मोटे मछुआरे थे, वे क्या करते थे, उसकी नावों से समुद्र में मछलियां पकड़ने का काम करते थे। उन मछलियों को स्वामीनाथन ले लेता था और थोड़ी सी वो मछुआरों को क्या करता था? थोड़ी सी मछलियाँ दे देता था और बाकी मछलियाँ क्या करता था? बाजार में जाकर शहर में बेच आता था। उसके नौकर जो थे वो बेच देते थे। तो देखिए बच्चों, उसी गांव में सैलू नाम की एक लड़की रहती थी। आपका नाम रहता है वैसी टाइप से यहाँ पर कौन से नाम की लड़की रहती थी? सैलू नाम की लड़की रहती थी। वह अक्सर समुद्र के किनारे खेला करती थी। ये जो गांव है रंगपट्टनम, वो कहाँ था? समुद्र के किनारे था। तो देखिए बच्चों, यदि कोई मछली लहर के साथ तट पर रह जाती तो वह उसे उठाकर वापस समुद्र में डाल देती थी। कौन? सैलू। मछुआरों के जाल में भी कभी विशेष जाति की मछली आ जाती तो वे उसे भी क्या करते थे? समुद्र में छोड़ देते थे। सैलू के पिता ने उसे बताया कि वह मित्र मछली है। सैलू के पिता ने क्या बताया था कि वह क्या है? मित्र मछली है। क्या है? मित्र मछली। वह खतरे में जो मनुष्य पड़ा रहता है उसकी सहायता करती है। तो देखिए बच्चों, एक दिन मछुआरे समुद्र में मछलियाँ पकड़ने गए थे, तभी क्या आया? तूफान आ गया। आपको पता है ना तूफान आता है। सब मछुआरे वापस आ गए पर सैलू के पिता वापस नहीं आए। सबने मान लिया था कि समुद्र में ही डूब गए। कौन? सैलू के पिता। सैलू क्या करती थी? समुद्र के किनारे बैठी रोती रहती थी क्योंकि उसके पिताजी नहीं आए थे। तो देखिए बच्चों, एक दिन सैलू समुद्र के किनारे बैठी कैसी जोर जोर से रो रही थी, तो अचानक एक आवाज़ आती है। कहाँ से? समुद्र से। तो क्या आवाज़ आती है? देखिए, तुम क्यों रो रही हो? सैलू ने देखा कि समुद्र में मछली उससे पूछ रही है, मेरे।